तो आप सभी का Daddu Kitchen Vlog में स्वागत है। चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ दाल पालक की सब्जी रेसिपी। वैसे तो दाल पालक बहुत ही पसंद है, जो पालक नहीं खाते हैं वो भी खाना पसंद करते हैं दाल के साथ में। देखिए बहुत ही अच्छे से मैंने यहाँ पर दाल पालक की रेसिपी बताई हूँ, बनाई हूँ। इसके लिए मैंने कुकर, मैं दाल को अलग से पकाऊंगी। देखिए फिर मैंने ली है अरहर दाल। अब जितना बनाना है उसकी क्वांटिटी में मैंने यहाँ पर आधा गिलास के करीब अरहर दाल ली है और इसको अच्छे से पानी डाल करके धो लूँगी। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी तीन से चार पानी धोने के बाद पानी। फिर इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक दाल में। अब इसको ढक करके मैं पाँच सीटी लगा लूँगी। तब तक इधर देखिए मैंने पालक ली है। अब इसको अच्छे से मैंने पहले धो ली है, फिर इसको कटिंग कर ली है। फिर इसको इधर प्याज, मिर्ची, धनिया सभी को अच्छे से कटिंग कर ली है। फिर लिए मैंने कढ़ाई। अब मैं इसमें डाल दूँ तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे जीरा। देखिए जीरा अच्छे से तड़क गया है तो इसमें ऐड कर दूँगी मैं कटा हुआ प्याज, कच्चा मिर्ची, करी पत्ता और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे। देखिए सभी को डाल करके इसको चम्मच चलाते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे। इस तरीके से इसको चम्मच चला करके सभी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। पालक पुलाव की रेसिपी भी बहुत ही टेस्टी लगता है। जैसे कि आप दाल पालक बना सकते हैं, पालक पुलाव बना सकते हैं और पनीर के साथ भी पालक पनीर बना सकते हैं। ऐसे बहुत सी रेसिपी है पालक की भी। पालक पकौड़ा वगैरह बहुत भी टेस्टी लगता है। मैं कमेंट बॉक्स में सबका लिंक दे दूँगी, आप जाकर देख सकते हैं। देखिए जब ये सभी अच्छे से फ्राई हो गया इस तरीके से तो फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी पालक भाजी को मैंने कटिंग करने के बाद और अच्छे से धो ली है एक से दो पानी। अब इसको अच्छे से पालक भाजी को भी चम्मच चलाते हुए अच्छे से इसको भी पका लेंगे। देखिए इस तरीके से बीच बीच में चम्मच चलाते हुए इसको अच्छे से पका लेंगे। कम समय में पक जाता है ये तो बहुत। देखिए जैसे जैसे पकने स्टार्ट होगा इसकी क्वांटिटी कम होते जाएगी, आप देख सकते हैं।
बहुत से भाजी अक्सर पकने के बाद कम हो जाती हैं। कुछ कुछ ही भाजी होगा जो कम नहीं होती, नहीं तो पकने के बाद बहुत ही कम हो जाता है कई भाजी। उनमें से है ये पालक। इस तरीके से मैं इसको अच्छे से पका लूँगी। साथ ही ऐड कर देंगे इसमें टमाटर। इसको भी साथ में मिक्स करते हुए पका लेंगे। देखिए, इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देना है और इसे भी पकने देंगे। देखिए कितना अधिक पालक पानी छोड़ रहा है। टाइम लगता है इसको भी पकने में थोड़ा। जब इस तरीके से टमाटर और भाजी अच्छे से हल्का पक गया है, तब मैं इसमें ऐड कर दूँगी। देखिए कितना अधिक पानी छोड़ दिया है। इस तरीके से पक गया अच्छे से अब। अब देख सकते हैं। तो इसमें ऐड कर दूँगी अब मैं स्वाद अनुसार नमक। दाल में नमक डाल दिए हैं तो यहाँ पर भाजी की क्वांटिटी के हिसाब से नमक डालेंगे। फिर मैं इसमें ऐड कर दूँगी धनिया पाउडर और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर। जीरा पाउडर भी ऐड कर दें। अब सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्दी मैंने दाल में नहीं डाली है तो डायरेक्ट इसी में डालेंगे ताकि सभी अच्छे से लग जाए सब्ज़ी और दाल में। अब सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको और थोड़ा देर पका लेंगे। कितना अच्छे से पक गया है आप देख सकते हैं। इस तरीके से टमाटर भी पूरा पक गया और भाजी भी अच्छे से पक गया है। देखिए, एक दो बार और अच्छे से चम्मच चला देना है इस तरीके से। जब ये सभी अच्छे से पक गया है तो अब मैं दाल को चेक कर लूँगी। देखिए, दाल का सीटी निकाल गया है तो चेक कर ली हूँ, दाल अच्छे से पक गया है। इस तरीके से चम्मच की मदद से आप इस तरीके से इसको और चला सकते हैं इस तरीके से। पालक भाजी के साथ दाल हल्का बड़ा भी रहेगा तो भी अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है, ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं है दाल को। देखिए, इस तरीके से जब अच्छे से पक गया है भाजी पालक की तो इसमें अब मैं दाल को ऐड कर दूँगी।
इस तरीके से दाल को ऐड कर देंगे। देखिए, अब चम्मच की मदद से सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको थोड़ा देर उबाल हो, सब्जी में उबालना चाहिए, इतना पका लेंगे थोड़ी देर। देखिए, अच्छे से गाढ़ा है। आप चाहे तो पतला करना चाहे तो और पानी ऐड कर सकते हैं हल्का से, लेकिन आप जितना हो सके इस तरीके से बिना पानी डाले बनाएँ, टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए कितनी अच्छे से दाल पालक की सब्ज़ी बन करके रेडी है। कम समय में बन जाता है। देखिए इस तरीके से। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thank you.